Ultima Lifestyle presents
Janata Janna Chahanchhan. Title sponsor
Ultima Lifestyle.
Sponsored by
गर्वैदेखि बलियो भूगर्भ सिमेन्ट।
स्तरीय प्लम्बिङको भरपर्दो नाम marble.
Tika resort suites and spa Pokhara.
Nepal टेलिकमको फोर जी नै पर्फेक्ट छ।
Nepal टेलिकम, राष्ट्रको सञ्चार।
आजको Janata Janna Chahanchhan कार्यक्रममा हामी देशको बारेमा, राजनीतिक विषयवस्तुको बारेमा भन्दा पनि सुन्दरताको बारेमा चर्चा गर्न चाहन्छौँ। र Nepal मा मात्रै होइन, विश्वमा धेरै ब्युटी कन्टेस्टहरू गर्छन् र ब्युटी कन्टेस्टको कुरा गर्दाखेरि मान्छेको सुन्दरतालाई धेरैले प्रशंसा गर्छन् र सुन्दर पारखीहरू धेरै छन् संसारमा। त्यसैले आज हामी मिसेस वर्ल्डको बारेमा चर्चा गर्न चाहन्छौँ। हाम्रो बिचमा Sargam Koushal हुनुहुन्छ, Mrs World दुई हजार बाइस।
नमस्ते, Thank you, thank you very much.
आपको कार्यक्रम में स्वागत करना चाहता हूँ। बहुत खुश है जीवन में? कुशल ठीक था,
बहुत। सब कुछ बहुत अच्छा रहा इस साल। अम, अभी जनवरी में मैं अपना क्राउन अगली विनर को दूंगी, तो it's a bitter sweet thing. खुश भी हूँ, थोड़ी दुखी भी हूँ, बट खुशी ज़्यादा है।
आपके दृष्टिकोण में सुंदरता क्या है? सुंदरता क्यों होना चाहिए और सुंदरता से आपको क्या मिला?
देखिए, सबसे पहले तो मेरे माँ बाप ने मुझे बचपन में एक ही चीज़ सिखाई थी कि सुंदरता मन की होती है, और I think वो एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, वो सबको समझ लेना चाहिए कि सुंदरता मन से होती है। uh, मेरे आपके परिवार वाले आपको किस तरह से बड़ा करते हैं, आपको किस तरह की uh, परवरिश देते हैं, वो आपकी सुंदरता को uh, चार चांद लगाती है। तो I think that's that's all I can say about beauty. Beauty is हार्ट।
है ना, ब्यूटी मान्छे के जीवन में और युवती के जीवन में सबसे बड़ा आवश्यकता है ना या
ब्यूटी। सुंदरता एक I don't think so कि uh, सुंदरता सबसे इम्पोर्टेंट है। आप कितने भी सुंदर हो, आपकी शक्ल कितनी भी अच्छी हो, अगर आप uh, किसी से गाली दे के बात करोगे या किसी से बुरी तरीके से बात करोगे तो कोई भी आपकी तरफ नहीं देखना चाहेगा। तो at the end of the day ये सब खत्म हो जाएगा। जब आप बूढ़ा बूढ़े हो जाएंगे तो रिंकल्स सबके फेस पे आने हैं।
लेकिन आपने तो अभी सुंदरता से तो फायदा लिया इंटरनेशनली रूप में।
नहीं, That's, that's actually, दैट्स एक्चुअली मिसकंसेप्शन.
आपका बेनिफिट नहीं हुआ।
ये सबको ये गलतफहमी है कि जस्ट बिकॉज मैं सुंदर, क्योंकि मेरे कंटेस्ट, कॉन्टेस्ट में मुझसे बहुत बहुत सुंदर, अ, औरतें थी, पूरी दुनिया से कम से कम 60, अ, लेडीज़ हैड पार्टिसिपेटेड, तो मैं सबसे सुंदर तो नहीं हो सकती। हाँ, अ, मेरा दिल साफ था, मेरी, अ, सोच अच्छी थी और शायद वो एक रीज़न था कि मैं जीती। ब्यूटी, सुंदरता, शक्ल की सुंदरता एक एट्रीब्यूट हो सकता है, एक रीज़न हो सकता है, बट ये आपकी पूरी पर्सनालिटी नहीं हो सकती।
मिस World को विनर होने के कारण आपका आधार बता दीजिए, एक दो तीन क्या है, कैसे आप उन बन गए, विनर कैसे बन गए आप, कैसे आपने मिस World जीता, Mrs World में आपका विजेता कैसे हुआ?
कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस सबसे ज़रूरी है। जैसे आपके अंदर ये इतना सारा कॉन्फिडेंस है, अ, जिससे आप बैठते हैं, जिस तरह से आप बात करते हैं, आपकी पर्सनालिटी, वैसा ही कॉन्फिडेंस, अ, जजेस को मेरे अंदर दिखा। अ, और, अ, मेरा दिल साफ था, जिसको हम बोलते हैं ना ऑथेंटिक, दिल से जो मैं अंदर हूँ वही बाहर थी, वो जजेस को पसंद आया। और तीसरा ये कि मैं भारत जैसे देश से आई थी और मुझे लगता है कि, अ, भारत, Nepal, इस तरह के देश, एशियन कंट्रीज़ जो हैं, हमारे पास कल्चर, हमारी इतनी बड़ी पावर हमारा कल्चर है, वो, अ, अमेरिकन्स को बहुत पसंद आया।
लेकिन Nepal भारत संबंध में इसका बहुआयामिक पक्ष है, रोटी बेटी का संबंध है, राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक
बिल्कुल। हम्म, हम्म,
जनस्तर में बहुत निकट संबंध है Nepal भारत संबंध में।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल। आई से दे आर सिस्टर्स, बहनें हैं दोनों, भारत और Nepal.
आप तो फर्स्ट टाइम Nepal की भ्रमण किया है ना, कैसे लगा Nepal?
हाँ जी। अम, तो आज ही सुबह मैंने माउंट एवरेस्ट देखा पहली बार अपनी ज़िंदगी में। अ, तो मैं यही कहूँगी कि इससे अच्छा एक्सपीरियंस मैंने पूरी दुनिया में कहीं नहीं किया। मैं अभी तक 8-10 कंट्रीज़ घूम चुकी हूँ इस साल। ये मेरी लाइफ का सबसे बेस्ट मोमेंट था, क्योंकि मेरी आंखों में आंसू थे जब मैं वो पहाड़ देख रही थी, क्योंकि बचपन से पढ़ते आए हैं सिर्फ उसके बारे में और, अ, कभी देखने को नहीं मिला, और आज अपनी आंखों के सामने वो पूरी माउंटेन रेंज देखी तो
माउंट एवरेस्ट विश्व का सबसे बड़ा अगला शिखर देखने से आपका भी गौरव हो गया ना।
<laughs> जी बिल्कुल, थैंक यू टू Nepal.
Nepal में बहुत चीज है टूरिज्म के लिए, टूरिस्ट के लिए।
बिल्कुल, यस, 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 यस।
आप पोखरा भी गए,
जी, मैं पोखरा गई, अ, बिल्कुल, और आज ही मैंने पशुपतिनाथ के दर्शन किए अपनी।
सुंदर शहर है ना पोखरा, भगवान पशुपतिनाथ को दर्शन किया।
जी, मैं बिल्कुल इसी, अ, मकसद से आई थी कि मैंने Nepal में अगर 5 दिन बिताने तो मैं हर दिन कुछ ऐसा देखूं Nepal का जो मैं वापस भारत लेके जा सकूं और सबको बता सकूं कि yes, this is Nepal and you should definitely visit.
आपका प्रधानमंत्री, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी पशुपतिनाथ का दर्शन बहुत बार किया है, घंटों पूजा करेंगे वो तो पशुपतिनाथ में बैठकर।
हाँ, आई नो। यस, यस। जी, जी, जी। मेरी मम्मी कश्मीर से हैं, तो, अ, जम्मू एंड कश्मीर के लोगों के लिए शिव का एक अलग ही, अ, उनका स्थान है अपने जीवन में, तो वो एक अलग ही रीजन था, रीज़न था जब मैंने अपनी मदर को भी पशुपतिनाथ के दर्शन कराए। She was very happy.
अपने धर्म कर्म में बहुत विश्वास करने वाले युवती है कि क्या है?
Uh, हाँ, I mean मैं भगवान में मैं भगवान में बहुत विश्वास रखती हूँ।
आपका सोच क्या है धर्म में?
मैं जानती हूँ कि uh, इस दुनिया में, इस ब्रह्मांड में एक ऐसी फोर्स है जो हम सबको क्रिएट करती है और हम हम सबको ख़त्म भी करती है। So yeah I believe in God.
जो ब्यूटी कंटेंट में कैसे निष्पक्षता का प्रश्नहरू आता है, इसमें जो आपने भाग लिया इसमें निष्पक्षता है?
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। आप कहेंगे कि अ, अगर आपको लगता है कि वहाँ पर फेवरेटिज्म होता है या फिर अ, पहले से डिसाइडेड होता है कि कौन जीतेगा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं वहाँ पर इस सोच से बिल्कुल नहीं गई थी कि मैं जीतूंगी। और अभी जैसे मिसेस नेपाल World भी हो रहा है जिसकी मैं स्पेशल गेस्ट हूँ, तो उस कॉन्टेस्ट में भी मैं जानती हूँ लड़कियाँ दिल जान से मेहनत करती हैं, तो अ, सबकी मेहनत उस स्टेज पे दिखती है, जजेस उसको देखते हैं, परखते हैं, तब जाकर विनर चूज करते हैं। सो it's not favouritism.
जो टाइटल जीतने के लिए आदमी का एक मकसद होता है ना, जो आदमी प्रतियोगिता में जाता है तो उनका एक सोच है, जैसे भी जीतेंगे, विनर बनेंगे, विजेता प्राप्त करेंगे।
जी। हम्म।
आपने जो Mrs World में भाग लिया, शुरू में आप में आत्मविश्वास था मैं विनर बनूंगा,
नहीं
टाइटल जीतूंगा?
नहीं। आ, ये विश्वास मुझे लगता है कि बहुत कम लोग होते हैं ऐसे जिनको वो विश्वास शुरू से होता है कि मैं जीतूंगी। मैक्सिमम लोग ऐसे होते हैं जिनको वो विश्वास दिला दिलाना पड़ता है। तो मैं वैसी थी। मेरे परिवार ने, आ, मेरे इन लॉज, मेरे माता पिता, मेरे हस्बैंड, मेरे कोलीग्स, सब ने मिलके मुझे वो विश्वास दिलाया कि मैं ये कर सकती हूँ। इसीलिए जैसा कि मैं अभी मिसेस नेपाल World की भी बात कर रही थी, और मैं नेपाल की औरतों और आदमियों सबको ये चीज़ बोलना चाहूँगी कि आपको अपनी वाइफ का, अपनी बीवी का, क्योंकि हम Mrs World की बात कर रहे हैं, तो अपनी मिसेस का ध्यान रखें, उनके उनका साथी बने, उनको सपोर्ट करें, उनके सपनों को पूरा करने में उनका साथ दें, उनका हाथ पकड़ के चले, उनको रोके ना। तो ये अगर ऐसा परिवार आपको मिलता है तो I think uh, कुछ भी असंभव नहीं है। तो वो जो कॉन्फिडेंस की आप बात कर रहे हैं वो आ ही जाता है फिर।
आपके जो यात्रा में सबसे बड़ा भूमिका आपको Mrs World बनाने के लिए किसका था? श्रीमान का, परिवार का?
<laughs> जी, कहते हैं ना कि हर सक्सेसफुल uh, आदमी के पीछे एक औरत का हाथ होता है। वैसे मैं कहूँगी मेरी सक्सेस के पीछे दो आदमियों का हाथ है, मेरे पिताजी और मेरे हस्बैंड। uh, मेरे पिता ने मुझे सपने देखना सिखाया और मेरे पति ने उन सपनों को कहते हैं जिसे उड़ान भरी।
आपका पिताले सपना देखने के लिए सिखाया?
बिल्कुल बिल्कुल। He was the one who told me कि तुम्हें um,
आपका पिताले क्या क्या कहा था?
उन्होंने कहा था कि आप ब्यूटी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकती हो और जीत भी सकती हो, और मैं ही नहीं मानती थी।
पिताले बोला था?
जी। <laughs>
पूरा हो गया पिता का बात।
बिल्कुल बिल्कुल।
और पति ने क्या बोला था?
पति ने कहा था कि तुम जो भी डिसीजन लोगी मैं उसे सपोर्ट करूंगा, क्योंकि मैं एक टीचर थी, अ, मैं इंग्लिश पढ़ाती थी स्कूल में, और अ, मेरा मन किया कि मैं इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करूं, जस्ट because के पापा का ड्रीम था, तो मैंने कहा चलो पूरा कर लेते हैं अब।
पापा का ड्रीम तो सफल हो गया है ना, पूरा हो गया, पति का भी पूरा हो गया है।
<laughs> जी बिल्कुल।
आप एक शिक्षिका है ना, शिक्षिका है जो अनुशासन सबसे बड़ा मान्छे का जीवन का यात्रा का सफलता मिलता है, अनुशासन, डिसिप्लिन।
जी। हम्म जी। यस,
आपने विद्यार्थी को बहुत डिसिप्लिन सिखाया, बहुत पढ़ाया।
absolutely absolutely.
अब Mrs World बनने के बाद आपका क्या क्या है योजना मुझे बता दीजिए। एक दो तीन।
सो डिसिप्लिन, जैसे कि आप बात करें, मेरी लाइफ में डिसिप्लिन बहुत आया है इस कॉन्टेस्ट के बाद। ये पूरा साल हर बात, हर चीज़ टाइमली होना बहुत ज़रूरी है। आपको टाइम पे इंटरव्यूज़ में पहुंचना ज़रूरी है, आपको लोगों के साथ बैठना, उनके साथ इंटरैक्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो पब्लिक स्पीकिंग और ये सब टाइम मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें एज अ टीचर ही मैंने सीखी थी, अपने स्टूडेंट्स को सिखाती थी, और उसी चीज़ को अब मैं अपनी लाइफ में एज Mrs World इम्प्लीमेंट कर रही हूँ। तो जैसा आप कह रहे हैं कि मैंने आ, मेरे क्या मैं क्या कर रही हूँ एज Mrs World, तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि मैं आ, India में जो स्कूल्स और कॉलेजेस की लड़कियां हैं उनको हम सेल्फ डिफेंस सिखाते हैं, क्योंकि आप भी जानते हैं कि हमारी आ, देश ही नहीं पूरी दुनिया में गर्ल्स की सेफ्टी एक ऐसा एक ऐसी चीज़ है जिस पर अभी तक एक प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। So we are not safe, let's be honest, हम सेफ नहीं हैं। और वो सेफ्टी के लिए हमें अब आदमियों से या पुलिस से मदद मांगने से पहले,
लड़की सेफ नहीं है, भारत में भी नहीं है, Nepal में भी नहीं है, कहीं भी नहीं है, अमेरिका में नहीं है।
कहीं भी नहीं है, अमेरिका में भी नहीं है, तो वो सेफ्टी के लिए हम क्या कर सकते हैं? हम हमें ही हमें ही सक्षम बनना पड़ेगा, हमें ही डिफेंस, सेल्फ डिफेंस सीख के, मार्शल आर्ट्स सीख के, अपने आप को फिजिकली और मेंटली स्ट्रांग बना के, ताकि अगर मुश्किल का वक्त आए तो हम उसका सामना कर सके, उससे भागे ना, और अगर भागने की ज़रूरत पड़े तो अपना दिमाग लगा के भाग भी सकें।
क्या कर सकते हैं बताइए? सक्षम कैसे बनना चाहिए?
सो स्ट्रांग होना।
मेंटली फिजिकली स्ट्रांग होना चाहिए।
जी जी, तो हम ये सिखाते हैं।
लड़की का सबसे बड़ा
एट्रीब्यूट, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ही यही होगा, बचपन से, बचपन से, स्कूल से, एग्जैक्टली, हमेशा के लिए, बुढ़ापे तक, <laughs> जीवन भर।
प्लस पॉइंट वही होना चाहिए, स्कूल से कॉलेज तक, हमेशा के लिए, जीवन भर।
जी
मान्छे का जीवन में है ना, आपने तो देखा World में भी गए, घुमा है ना, विश्वभर आपका यात्रा भी शुरू हुआ।
जी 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 जी।
सबसे बड़ा जीवन और खुश और संतुष्टि सबसे बड़ा आपका जीवन का यात्रा का सफलता है। जीवन क्या है?
मेरे लिए मेरा जीवन, अ, मैं एक ही सेंटेंस में बताऊंगी आपको। जब मेरे पिताजी ने, जिस दिन मैं जीती थी, मेरे पिताजी ने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने ये कहा कि मैं बच मैं तुम्हारे बचपन से ये सपना देखता था कि तुम ये सपना पूरा करोगी, क्योंकि ये सपना तुम्हारा नहीं था, ये सपना मेरा था एज अ फादर। तुमने आज मेरा ये सपना पूरा किया है। नाउ मैं एक मैं मैं खुशी खुशी इस दुनिया से जा सकता हूँ जब भी जाना चाहूँ, क्योंकि तुमने मेरा जीवन का हर सपना पूरा किया है। तो ये जो माता पिता की आंखों में आप एक वो गर्व देखते हैं अपने बच्चे के लिए, जो आप सारी उम्र देख देखना चाहते हैं, और फिर एक पॉइंट पे आके वो आपको वो गर्व फील होता है, I think ये मेरे जीवन की कमाई है।
जैसे Mrs World जैसे प्रतियोगिता जो होता है ना, इसमें महंगा है, इसमें बहुत पैसा खर्चा होगा, आपको कैसे लग रहा है?
जी। ऐसा नहीं है। I think that's actually a problem because Mrs category और मिस कैटेगरी बहुत ही अलग तरह के पैजेंट्स हैं। मिस कैटेगरी में आप देखेंगे जो शादी, जो uh, कुंवारी लड़कियां जब पार्टिसिपेट करती हैं ब्यूटी पैजेंट्स में, हर तरफ से उनको सपोर्ट मिलती है, स्पॉन्सर्स मिलते हैं, उनके साथ लोग काम करना चाहते हैं, फिल्में बनाना चाहते हैं, म्यूजिक वीडियोस बनाना चाहते हैं। लेकिन जैसे ही एक औरत की शादी हो जाती है और वो Mrs World भी बन जाती है या और
Mrs World का क्यों समर्थन नहीं हुआ, क्यों स्पॉन्सर क्यों नहीं मिलेंगे, बताइए कारण क्या है, आधार क्या है?
because यही रीजन है। ये सवाल तो मुझे आपसे पूछना चाहिए। <laughs> ये सवाल मुझे आपसे पूछना चाहिए। कारण है हमारी सोसाइटी की uh, सोच जो बदली ही नहीं है, जो आज भी वो पितृसत्ता वाली वो एक सोच है हमारी।
बदलना चाहिए ना सोसाइटी का सोच, सबका चिंतन दृष्टिकोण सकारात्मक होना चाहिए, ऑलवेज पॉजिटिव होना चाहिए ना।
एब्सोल्युटली, आप इस प्लेटफॉर्म पे बैठे कर सकते हैं। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। तो ये पॉजिटिव सोच ही लानी है हर मैरिड औरत में, आदमी में, आप में, मुझ में, हर एक में, ताकि ये जो सोच है पेट्रियार्की की, ये हम पीछे छोड़ें और मैरिड औरतों को भी उतना ही सपोर्ट करें, उतने ही स्पॉन्सर्स दें, उतने ही अपॉर्चुनिटीज़ दें कि वो भी लाइफ में मिस कैटेगरी से ज़्यादा अच्छा शायद कर सकें।
मुझे लड़की के बारे में और युवती के बारे में बहुत मैं आदर करता हूँ, सम्मान करता हूँ।
जी, thank you.
नारी को जब सम्मान नहीं होगा तो देश में कुछ नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल सही बोल रहे हैं।
Nepal भारत संबंध में एक सोच चिंतन यही है, दृष्टिकोण।
हम्म हम्म।
ऐसे प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए नेपाली नारी सुरक्षित है?
सुरक्षित ऑफ कोर्स, क्यों नहीं, क्योंकि ये सारा जो, जैसे अब अगर आप Mrs World की बात कर रहे हैं तो Mrs World जैसे कॉन्टेस्ट में uh, जब मैंने पार्टिसिपेट किया था, मैं अपनी लाइफ में पहली बार देश से बाहर गई थी अकेली, अकेले मैंने पहली बार, जी, और वहाँ अके, अकेली, यस यस।
पहली बार देश से बाहर एकली एकली गई, श्रीमान को हस्बैंड को क्यों नहीं ले गई, कारण क्या था?
<laughs> मेरे हस्बैंड नेवी में हैं, he is in the Indian armed forces, so of course वो थोड़े बिजी थे। तो और क्योंकि मेरा कंपटीशन था तो मैं चाहती थी कि मैं खुद लड़ूं और खुद देखूं और खुद एक्सपीरियंस करूं। सो, जैसा कि आप क्वेश्चन पूछ रहे थे उसी का जवाब मैं आपको दे रही थी कि बाहर जाके वो पूरा एक्सपीरियंस, वहाँ की पूरी मैनेजमेंट, पूरी ऑर्गेनाइजेशन इतनी अच्छी और इतनी वेलकमिंग थी कि मुझे एक सेकंड के लिए भी नहीं लगा कि मैं अपने देश से बाहर आई हूँ। हर चीज़ का ध्यान रखा जाता था, हमारी सेफ्टी का ध्यान रखा जाता था, खाना पीना, रिहर्सल्स, you know, training, हर एक चीज़ का पूरा ध्यान रखा जाता है। तो मैं तो चाहूँगी कि और ने, नेपालीज़ औरतें इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करें और एक तरह से अपना दृष्टिकोण को बड़ा करें, क्योंकि आ, हम छोटे शहरों की लड़कियां, जैसे मैं भी एक छोटे शहर से हूँ, तो हम छोटे शहरों की लड़कियों को लगता है कि दुनिया बस इतनी सी है। आप एक बार उस दुनिया से बाहर निकल के देखेंगे तो आपको पता चलेगा इस दुनिया में कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और आप क्या क्या मिस कर रहे हैं। इस एक साल में मैंने इतना कुछ सीखा है, इतने लोगों से मिली हूँ, इतने दोस्त बनाए हैं। आज दुनिया के हर कोने में मेरी एक दोस्त है और मुझे ऐसा लगता है कि कल को अगर मैं वहाँ जाऊँगी तो मुझे welcome उतने ही प्यार से किया जाएगा।
Mrs World ने आपको पहचान भी दिया सोसाइटी में, World में।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। सबसे बड़ी चीज़ मुझे पहचान मिली है इस सोसाइटी में, इस पूरी दुनिया में, तो वो सबसे बड़ी बात है।
अभी Nepal में ग्रामीण महिला बहुत है, आपका देश में ग्रामीण महिला, हाँ, इससे प्रतियोगिता में उनके लेने की समस्या है कि नहीं?
ग्रामीण महिला।
सहभागिता के लिए समस्या होगा कि नहीं होगा?
जी, इस इस सवाल का जवाब थोड़ा सा लंबा है। um, हमें इस कॉन्टेस्ट को एक बेंचमार्क नहीं बनाना है। मैं अब मुझे ऐसा लगता है कि सब लोग अगर Mrs World में ही पार्टिसिपेट करने लग पड़ेंगे तो बाकी लोग क्या करेंगे। ये कॉन्टेस्ट उस इंसान को प्रमोट करने के लिए जो खुद को प्रमोट करना चाहता है। हमारे देश में अभी भी, हमारे और इनफैक्ट Nepal की भी बात करूंगी, ग्रामीण महिलाएं, जैसे आपने कहा, ग्रामीण महिलाओं को Mrs World बनने से कोई लेना देना नहीं है। ग्रामीण महिलाएं, महिलाओं के लिए सबसे ज़रूरी है एम्पावरमेंट, पढ़ना लिखना, एजुकेशन। उनके लिए सबसे ज़रूरी है अपनी मेंस्ट्रुअल हेल्थ के बारे में जानना, प्रेगनेंसी कैसे सेफली की जाए ये जानना, पढ़ना लिखना उनके लिए सबसे बेसिक, बैंक अकाउंट खोलना उनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है। ये चीज़ें
एजुकेसन नेसेसरी है ग्रामीण महिला के लिए, इसके लिए राष्ट्रीय अभियान बनाना चाहिए भारत में और Nepal में।
एग्जैक्टली एप्स जी
Nepal में भी समस्या है ग्रामीण महिला में। मैं गया हूँ आज जाजरकोट, जहाँ भूकंप गया था, जनधन का बहुत क्षति हुआ,
हाँ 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 जी हम्म, हम्म, हम्म,
ग्रामीण महिला का बहुत पीड़ा है, बहुत समस्या है Nepal में भी।
जी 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 तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि Mrs World उनके लिए, Mrs World is not important for them, उनके लिए ज़रूरी है एजुकेशन,
एजुकेशन तो सबके लिए है,
सबके लिए ज़रूरी है, पर उनके लिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वो एक ऐसी सोच के साथ बड़ी हुई हैं जो सोच इतने सालों में बदल ही नहीं पाई है। हम शहर की लड़कियों को बहुत कुछ ऐसा मिल गया है जो हम फॉर ग्रांटेड लेती हैं, जैसे हमें फ्रीडम बहुत ईजीली मिल गया, हम लोगों को you know अच्छा घर, अच्छा पहनना, uh, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमें मिली हैं जो हम सोचते भी नहीं हैं उनके बारे में, और वो चीज़ें ग्रामीण महिलाओं के लिए अभी अभी भी एक क्वेश्चन मार्क है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है ये समझना कि एम्पावरमेंट दो अलग तरह की होती है। हमें सोच को एम्पावर करना है, सबको Mrs World नहीं बनाना है, अपने अपने क्षेत्र में Mrs World बनना है।
लेकिन Mrs World आपने जो विजेता प्राप्त किया है, मैं आपको बधाई और सफलता को शुभकामनाएं दूंगा। आपने बहुत अच्छा काम किया है, बहुत पॉजिटिव काम किया है।
Thank you.
लेकिन किसी को विजेता बनने के लिए ब्यूटी ऑफ ब्रेन में क्या विशेषता है, क्या महत्वपूर्ण क्या है ब्यूटी ऑफ ब्रेन में?
अभी मैं आपको ये चीज़ ज़रूर इसका जवाब दूंगी क्योंकि मैं इस चीज़ का जवाब हर किसी को देती आई हूँ। हमें ऐसा क्यों लगता है कि ब्यूटी और ब्रेन दो अलग चीज़ें हैं? ये एक सवाल है सबके लिए कि ब्यूटी और ब्रेन दो अलग बॉक्सेस में क्यों रखते हैं हम, कि अगर कोई ब्यूटीफुल है तो वो दिमाग उसका you know इतना तेज़ नहीं होगा, और अगर उसका दिमाग तेज़ है वो दिखने में सुंदर नहीं होगी। ऐसा क्यों है? क्यों एक औरत सुंदर और ब्रेनी नहीं हो सकती? Why can't a woman be beautiful and brainy?
Nepali society और भारतीय सोसाइटी को मैं बात कर रहा हूँ। जैसे Mrs World के बारे में देखिए, Mrs World के बारे में क्यों नकारात्मक है समाज, सोसाइटी?
मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया आपने। <laughs> नहीं, कोई नकारात्मक नहीं है, मुझे तो लग
उनका सोच और चिंतन।
नहीं, मैं ये ज़रूर बोलूँगी कि एज Mrs World मुझे जितनी रिस्पेक्ट मिली है, I don't think लोग मुझे मुझे एक भी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मुझे एक भी आज तक ऐसा इंसान नहीं मिला जिसने मुझे बोला हो कि तुम Mrs World ये क्या है, तुम क्यों बनी, इससे अच्छा तुम जो टीचिंग कर रही थी वही क्यों नहीं किया तुमने, वाई Mrs World, नेवर।
नेगेटिव नहीं है सोसाइटी में Mrs World के बारे में।
आज तक अपनी ज़िंदगी में नहीं सुना मैंने इस एक साल में, क्योंकि Uh, मेरे साथ जितनी भी औरतें जुड़ी हैं इस कॉन्टेस्ट के बाद और इस कॉन्टेस्ट के दौरान, सबने मुझसे एक ही चीज़ कही है, जब आप जीती हमें लगा हम जीत गई, जब आपकी आंखों में उस स्टेज पे आंसू थे मुझे लगा हम, हमें लगा हम रो रही हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगा कि अगर एक मैरिड वुमन ये कर सकती है तो हम भी कर सकते हैं।
है ना। एग्जाम्पल क्या है कि मिस World जैसे Mrs World में दृष्टिकोण, सोच और चिंतन है ना, फर्क है ना,
हम्म, हम्म, हम्म। फर्क सिर्फ अपॉर्चुनिटीज का है मुझे ऐसा लगता है, और सोच, कंटेस्टेंट्स की सोच में फ़र्क नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन की सोच में फ़र्क नहीं है, सोच में फ़र्क है लोगों की, सोसाइटी की। वो सोसाइटी की सोच जिस दिन बदल जाएगी कि एक अनमैरिड औरत के पास बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं और एक मैरिड औरत के पास तो बस थोड़ा सा टाइम है, वो सोच जिस दिन बदल जाएगी ना, सब बदल जाएगा।
क्योंकि जो आदमी मैरिज करता है ना, मैरिज के बाद आपको और <laughs> युवती को देखने के लिए और सोच और चिंतन पुरुष में भी फर्क पड़ता है कि नहीं, आपको क्या लग रहा है?
अब किस तरह से?
जैसे एक अविवाहित नारी और विवाहित नारी में जो फर्क क्या होता है पुरुष में हेर्ने दृष्टिकोण,
लोगों का? हाँ जी, उनको देखने का नजरिया। एक एक अविवाहित औरत को लोग एक ऑब्जेक्ट की नज़र से देखते हैं और एक विवाहित स्त्री को लोग थोड़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट से देखते हैं। पर यही एक दृष्टिकोण है जो बदलना है। हम दोनों ही रिस्पेक्ट के हकदार हैं, हम दोनों को ऑब्जेक्टिफाई ना किया जाए तो बहुत अच्छा होगा, और हम दोनों को हमारे जो हमारा कैरेक्टर है और हमारी क्वालिटीज़ हैं उसके बल पे काम मिले, ना कि हमारी एज और हमारे मैरिड स्टेटस को लेके।
जो एक नारी विवाहित नारी का कैरियर में कोई फर्क पड़ता है कि नहीं पड़ता है उसके आगे बढ़ने के लिए?
मेरे लिए तो बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इनफैक्ट मुझे लगता है शादी के बाद मेरे कुछ ज़्यादा ही ज़्यादा ही सफलता मिली है।
शादी के बाद वो सफलता मिलता है ना, आपको तो सफलता मिला शादी के बाद,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। शादी आपको नहीं रोक, शादी आपको आ, सपने देखने से नहीं रोक सकती, आपको सपने देखने से सिर्फ आप खुद रोक सकते हैं।
Mrs World बन गई आप।
यही मेरी सोच है इस चीज़ को लेकर।
एक नारी का लिए सफलता के पछाड़ी उनका आगामी यात्रा के लिए और जीवन भर पुरुष का महत्वपूर्ण भूमिका है।
ओके। <laughs>
आपका क्या लग रहा है?
आप कह रहे हैं कि
पुरुष का हाथ होना चाहिए कि नहीं चाहिए आपका सफलता के लिए? आपका सफलता के लिए आपका श्रीमान का हाथ है।
मुझे लगता है कि टुगेदर we are stronger, ये एक फ्रेज है, टुगेदर we are stronger. तो आप अकेले जो सफ़र पूरा करेंगे उससे ज़्यादा मज़ा आएगा साथ मिलके वो सफ़र पूरा करने में। तो अगर आपको साथ मिलता है आपके पति, आपके पिता, आपके भाई, आपकी फैमिली के आदमियों का, तो बहुत अच्छी बात है। नहीं मिलता है तो भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि there are many other people who will help you out.
है ना, एक श्रीमती के लिए श्रीमान का भी महत्वपूर्ण भूमिका रहेंगे, रहेगा, और श्रीमान को भी भूमिका रहना चाहिए, दोनों मिलकर जाना चाहिए परिवार में।
बिल्कुल है, मेरे मेरे लिए तो बहुत है। <laughs> बिल्कुल, equal ways, बोथ वेज, यस यस,
एक पुरुष सफल बनने के लिए श्रीमान का और श्रीमती का महत्वपूर्ण भूमिका होता है ना। एक पुरुष सफल बनने के लिए श्रीमती का महत्वपूर्ण भूमिका है और एक श्रीमती सफल बनने के लिए श्रीमान का महत्वपूर्ण भूमिका है।
बिल्कुल। बिल्कुल, एब्सोल्युटली, टुगेदर, तभी मैंने कहा टुगेदर, यस,
टुगेदर दोनों मिलना चाहिए, टुगेदर। आपके लिए भी,
मेरे लिए भी और सबके लिए, सारे।
सबके लिए।
और ये ये चीज़ें ना सिर्फ औरतों को पर आदमियों को भी समझने की ज़रूरत है कि अपनी बीवी का, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला, अपनी श्रीमती का हाथ पकड़ के रखे, उनके हाथ को पीछे ना खींचे बस।
आपका श्रीमान आर्मी में है,
हाँ जी, नेवी में।
मतलब बहुत सफलता मिल गया है, क्या लग रहा है आपको?
<laughs>
उनको सफलता मिला कि नहीं आपके कारण से?
उनको अब सब uh, मेरे नाम से जानते हैं, तो
Mrs World के हस्बैंड।
Mrs World के हस्बैंड। <laughs> जी
<laughs> इसके लिए परिवार में बहुत खुश है,
बिल्कुल, सब बहुत खुश हैं जी।
सब खुश है ना? आपके परिवार में खुशहाली है।
जी।
आपका परिवार सब खुश में है।
<laughs> यस,
मुझे क्या बता दीजिए कि जैसे अभी Mrs World के बारे में अभी एक बहस शुरू हो रहा है, डिबेट, क्योंकि महिला को आगे बढ़ाना चाहिए, महिला को सक्षम बनाना चाहिए हर क्षेत्र में।
हम्म। हम्म।
अब विश्व में महिला ने लीडरशिप लिया, प्रधानमंत्री बन गया है, भारत में भी प्रधानमंत्री बना था महिला इंदिरा गांधी।
हम्म। जी।
Nepal में अभी तक कोई महिला प्रधानमंत्री नहीं बना, राष्ट्रपति बना विद्यादेवी भंडारी। मैं आपको एक प्रश्न सोधना चाहता हूं, महिला को सबसे बड़ा यात्रा राजनीति है कि सामाजिक क्षेत्र है कि बिजनेस में है कि क्या है?
आप सामाजिक क्षेत्र में, और सामाजिक से भी पहले मैं कहूँगी एक पारिवारिक क्षेत्र में, पारिवारिक क्षेत्र में अगर आपको सफलता नहीं मिलेगी तो आपको कहीं सफलता नहीं मिलेगी। मेरे माता-पिता ने मुझे इसी तरह बड़ा किया, एक बराबर की तरह, मेरे भाई के बराबर। मेरे, अ, हमारे घर में कभी भी वो भेदभाव नहीं हुआ। तो इसीलिए क्योंकि मुझे परिवार में वो इक्वालिटी मिली, तो इसीलिए लाइफ में आगे चल के भी मैंने वही इक्वालिटी एक्सपेक्ट करी और वो, अ, वो वही इक्वालिटी, अ, मिली मुझे, क्योंकि मैंने मांगी है वो, मैंने उसके लिए, अ, फाइट किया है तो मुझे मिली है। अगर आप फाइट ही नहीं करेंगे तो वो, वो कहीं नहीं मिलेगी। और पा-, पारिवारिक क्षेत्र में ही अगर आपको, अ, अपने परिवार वालों से वो सपोर्ट नहीं मिलता है, नहीं मिलता है तो फिर और कहीं आप उसको एक्सपेक्ट नहीं कर सकते।
पारिवारिक क्षेत्र में उनको सफलता मिलना चाहिए, पहले तो उनको पारिवारिक सफलता मिलना चाहिए, उनके बाद और क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में, राजनीति, हर एक क्षेत्र में सफलता मिलेगा।
जी, सामाजिक, सामाजिक और पारिवारिक में मिल जाए तो हर जगह मिल सकती है।
सामाजिक क्षेत्र में लाग्ने के लिए क्या क्या होना चाहिए उन-, उनमें?
इसमें मुझे लगता है औरतों में सब कुछ है जो आदमियों में है, ऐसा कुछ नहीं है। हमें किसी की बराबरी इस तरह नहीं करनी है कि मुझे, अ, मुझे भी आपकी तरह you know muscles बनानी है और बॉडी बनानी है और मुझे 200 किलो के आदमी को पछाड़ना है, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे बस, मुझे आपसे, मैं आपसे इक्वालिटी मांग नहीं रही हूँ, मैं इस सोसाइटी से इक्वालिटी मांग नहीं रही हूँ, ये मेरा हक है। Freedom is my birth right, so I am not asking for it. It is just that कि अगर किसी क्षेत्र में कोई चीज़ आपको कोई, जैसे फॉर एग्जांपल कोई जॉब है, अगर एक job, uh, you know, there is a job, a man and a woman should get equal opportunity for it, that's about it. इसलिए नहीं कि क्योंकि एक औरत की शादी हो जाएगी फिर उसके बच्चे संभालने पड़ेंगे तो आप ये सोच के उसको जॉब नहीं दोगे, तो ये गलत है। और इसी तरह एक आदमी से आप ये नहीं पूछोगे कि हाँ भाई तुम तो इतने सक्सेसफुल रिपोर्टर बन गए तो तुम परिवार को कैसे संभालते हो, तो ये सवाल मुझसे क्यों पूछा जाता है कि तुम Mrs World बन गई तुम परिवार को कैसे संभालती हो, तुमसे नहीं पूछ <laughs> एग्जैक्टली, जैसे आप भी संभाल रहे होंगे।
आपने तो परिवार को बहुत अच्छा से संभाला।
तो वही बात है कि हमें इस तरह के सवाल हमसे मत पूछिए, हमें हमारी क्षमता को क्वेश्चन मत कीजिए, हम सक्षम हैं।
है ना? क्वेश्चन मैं नहीं कर रहा हूं, महिला सक्षम है,
नहीं आप नहीं, मतलब कोई भी <laughs> आपको नहीं बोल रही मैं, सोसाइटी को बोल रही हूँ।
सोसाइटी को बोलना भी चाहिए कि महिला सक्षम है हर एक क्षेत्र में।
<laughs> बिल्कुल। जी।
महिला का अभी जो यात्रा है ना विश्व में, बहुत चमत्कारिक तरह से आगे बढ़ रहा है।
जी।
भारत में तो महिला ने बहुत प्रगति किया है, तरक्की किया है,
जी।
हर एक क्षेत्र में महिला के त्यहाँ सहभागिता है। आपका फ्यूचर प्लान क्या है आफ्टर Mrs World? अभी कैसे आप आगे बढ़ेंगे,
मेरे बहुत सारे प्लान्स हैं। मुझे अगर आप पर्सनल लेवल पे सोचे तो देख, पर्सनल लेवल पे पूछे तो um, मुझे एक्टिंग करनी है।
क्या क्या है?
मुझे मॉडलिंग और एक्टिंग मेरा बचपन से एक ड्रीम था, तो मैं ये करना ही चाहती हूँ।
अभी मॉडलिंग में आपका यात्रा शुरू होगा, होना चाहिए।
<laughs> शायद
भारत में तो मॉडलिंग में तो बहुत बड़ा देश है, संभावना भी है भारत में तो।
एग्जैक्टली, बट बट ये मिसेस का टैग जो लगा है ये थोड़ा सा uh, सपनों को uh, उड़ान भरने से थोड़ा रोक देता है, and that is like a huge you know drawback of our society, but I hope चीज़ें अच्छी हो।
आफ्टर Mrs World आप बनेंगे, मॉडलिंग क्षेत्र में जाएंगे और सफल मॉडलिंग मॉडल बनेंगे आप, सफल मॉडल।
<laughs> और इसके साथ साथ इस जी I hope so. और इसके साथ साथ जैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे लगती है वो है एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हर इंसान की होती है। जब आप किसी क्षेत्र में अपनी लाइफ में कुछ अच्छा अचीव कर जाते हैं, जैसे आप हो, कोई भी सक्सेसफुल इंसान हो, उसको सोसाइटी के को वापस देना बहुत ज़रूरी है। हमें बहुत प्यार मिला है सोसाइटी से, तो अब हमारा टाइम है सोसाइटी के लिए कुछ अच्छा करने के लिए। तो I think उस फील्ड में भी मैं कुछ करना चाहूँगी। I hope I can.
चलचित्र में आपका रुचि नहीं है,
चलचित्र में बिल्कुल बिल्कुल।
हीरोनी नहीं बनेंगे आप आफ्टर Mrs World.
<laughs> आपके पास आपके पास कोई मूवी ऑफर्स है तो दे दीजिए।
आपका सुंदरता के कारण से आप तो हीरोनी बनना चाहिए।
ठीक है, आप प्लीज़ अपनी ऑडियंस को बोल दीजिए।
हीरोनी के लिए आपको भारतीय चलचित्र निर्माता तो आपको ऑफर करेगा,
<laughs> Thank you, I hope so, I hope so.
संभावना है कि नहीं हीरोनी बनने के लिए? आपका रुचि तो है हीरोनी में,
संभावना हर चीज़ की है मुझे। जी ओके। <laughs>
चलचित्र क्षेत्र में आपका रुचि है, भारतीय चलचित्र क्षेत्र में
जी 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 जी
संभावना भी है, ऑफर आ गया या नहीं अभी तक?
जी, फिंगर्स क्रॉस्ड। <laughs> ऑफर्स तो अभी तो World टूर चल रहा है, तो ऑफर्स हैं, पर मैं कुछ कर नहीं सकती उनके बारे में क्योंकि <laughs> कोई खुलासा नहीं है, कोई खुलासा नहीं है, सबने किया है <laughs> किसी ने नहीं किया।
आज खुलासा कर दीजिए, किस लिए आपको ऑफर किया है हीरोनी बनने के लिए? सबले किया है?
So I I will just keep.
नहीं नहीं किया है, किया है, आपने लुका रहा है,
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अभी मेरा फोकस,
सेक्रेट रखा आपने इस बात को,
हाँ एक्सेप्ट करा है मैंने इस बात को। <laughs>
स्वीकारा, लेकिन आपने सेक्रेट रखने के लिए
या I am I am keeping my mouth shut, मैं कोई चर्चा नहीं करना चाहूंगी।
इस बारे में नहीं बोलेंगे, चर्चा नहीं करेंगे।
<laughs> जी,
हीरोनी बनेंगे आप,
आपकी दुआएं रहें साथ में तो ज़रूर।
आपका रुचि तो है ना चलचित्र में, भारतीय चलचित्र में।
जी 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 जी,
भारतीय चलचित्र में नायिकाहरूको सफलता भी मिला।
बिल्कुल, बहुत सफलता मिला है।
ब्यूटी पैजेंट इंडस्ट्री की काफ़ी लड़कियों को सफलता मिली है। मिसेस पैजेंट अगर आप बात करें तो जो पहली Mrs World India से बनी थी डॉक्टर अदिति गोवत्रिकर, वो काफ़ी सक्सेसफुल एक्टर रह चुकी हैं। तो या I hope ऐसा ही हो,
होना भी चाहिए, होना भी चाहिए।
होना भी चाहिए। यस, बिल्कुल। <laughs>
भारतीय चलचित्र आज के दिन में सबसे बड़ा चलचित्र बाजार है भारत में।
हम्म, हम्म, हम्म।
बहुत इंटरनेशनल क्षेत्र में भी भारतीय चलचित्र तरक्की और प्रगति क्या है। नेपाली लोग है ना, Janta भी भारतीय चलचित्र में बहुत रुचि है, मालूम है, बहुत पसंद करते हैं।
जी जी, I know, I नो। मैं जब यहाँ आई, पहला गाना जो मैंने सुना यहाँ पे वो कोई हिंदी गाना ही था, और सब बता रहे हैं मुझे कि हमें हिंदी गाने बहुत पसंद हैं, हिंदी मूवीज़ बहुत पसंद हैं। तो मुझे लगा ही नहीं कि मैं एक दूसरे देश में आई हूँ, मुझे लगा कि मैं बस एक सिटी से दूसरी सिटी में आ गई हूँ। या
Nepal भारत संबंध में तो बहुत निकटता है ना, भाषा का निकटता है, हिंदी और नेपाली।
जी जी जी।
आपको नेपाली तो नहीं आता है।
नेपाली नहीं आती है, बट जब अ, मैं उसको पढ़ती हूँ तो थोड़ा समझ आ जाता है, क्योंकि हमारी लिपि सेम है देवनागरी, तो इसीलिए वो थोड़ी समझ में आ जाती है।
तपाईँलाई पशुपतिनाथको दर्शन गरिसकेपछि खुसी लाग्यो होइन?
<laughs> बहुत खुशी हुई, बहुत ज़्यादा।
एकदम तपाईँ खुसी हुनुभयो। सगरमाथा हेरिसकेपछि तपाईँ देखेपछि, सगरमाथा देखिसकेपछि तपाईँ निकै गौरवान्वित हुनुभयो।
सागरमाथा देख के भी बहुत खुशी। जी यस, बहुत गौरवान्वित हुई हूँ। देखिए मुझे समझ आती है।
एकदम तपाईँलाई सबै कुरा आउँछ।
<laughs> हाँ, अब ये समझ में नहीं आया। <laughs>
<laughs> नेपाली आउँछ तपाईँलाई भविष्यमा, नेपाली भाषा पनि आउँछ,
हम्म। हाँ, मतलब I will learn, सीखूंगी जरूर।
सीख्न चाहिए नेपाली भाषा भी, क्योंकि हम हिंदी भाषा सीख रहे हैं।
जी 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 जी। आप कभी आइए हमारे देश और हमें भी सिखाइए।
<laughs> मैं तो बारंबार भारत को भ्रमण कर रहा हूँ, बारंबार Bharat का हर सिटी में मैं जाता हूँ।
<laughs> Okay, lovely, that's so nice, that's so nice.
भारत प्रगति और विकास और समृद्धि में उन्नति किया है।
Thank you, thank you, that's that's really nice जो है, बहुत अच्छा लगा सुन के।
Nepal और नेपाली के बारे में आपको क्या कहना है?
um, मुझे अभी तीन दिन हुए हैं यहाँ आए हुए, और Nepal के बारे में ऑफ कोर्स बचपन से सुनते ही आए हैं। uh, कोई ना कोई एक्टर India आके बहुत ज़्यादा नाम भी कमाए हैं, तो हम जानते हैं Nepal के बारे में थोड़ा थोड़ा। बट ये जो तीन दिन मैं रही हूँ और आगे भी दो तीन चार दिन रहने वाली हूँ, इसमें एक चीज़ जो मुझे सबसे अच्छी लगी वो है Nepal का खाना। सबसे अमेजिंग खाना है यहाँ का। अ, यहाँ का हर हर तरह की डिशेस यहाँ की बहुत अच्छी हैं। दूसरा यहाँ का जो प्रकृति है, जैसा एटमॉस्फेयर है, जैसा पर्यावरण है, बहुत अच्छा है। It's very fresh. ये मौसम बहुत अच्छा है। अ, और
Nepal का हावापानी और सुंदरता।
और यहाँ के लोग बहुत प्यारे हैं। हर चीज़ में आपको हेल्प करना चाहेंगे, हर बात पे they want to you know आपसे पहले वो कर लेंगे। तो मुझे कभी ऐसा फील ही नहीं हुआ कि मैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने घर पे ही हूँ और मेरी बहन, मेरी मासी, मेरी you know बुआ मेरा uh, काम कर रही है, मेरी हेल्प कर रही है। It's it's just like it's family, it is absolutely like family.
तपाईँलाई एउटा गीत गाउनको लागि म आग्रह गर्न चाहन्छु, एउटा गीत गाइदिनुहोस्।
आप गाइए, मैं ताली बजा दूंगी।
नहीं नहीं, आज मैं अनुरोध कर रहा हूँ, एक गीत गा दीजिए।
<laughs> आ,
नेपाली नहीं आता, हिंदी में गा दीजिए, हिंदी में
मैं डोगरी गीत सुनाऊं आपको?
सुनाउनुहोस्, सुनाउनुहोस्,
आप आ, कभी जम्मू एंड कश्मीर आए हैं? तो जम्मू की जो लोकल लैंग्वेज है वो है डोगरी। तो आ, थोड़ा तो, थोड़ा बहुत गलत होगा तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा।
एउटा गीत गाउनुहोस्।
पालाश पाइया डोगरिया हो रोसलिया रोसलिया तारा तेरी सो रोसलिया रोसलिया तारा तेरा बड़ा मंदा लगदा। बस <laughs> आई एम सॉरी, <laughs> मैंने काफ़ी गलत वर्ड्स यूज़ किए, but I think I did the tune correct.
गायन क्षेत्रमा आपको रुचि है कि नहीं?
<laughs> नहीं नहीं, मेरा नाम सरगम है पर मैं इतना अच्छा नहीं गाती हूँ।
नहीं। सरगम,
<laughs> जी,
सरगम जी को गीत में रुचि नहीं है।
रुचि है पर सुनने में, गाने में मेरे हस्बैंड बहुत अच्छा गाते हैं, बहुत अच्छा गाते हैं जी, बहुत ही अच्छा जी।
रुचि है लेकिन गाने के लिए, गाने में आपका हस्बैंड बहुत अच्छा गाना है, गीत में उनका रुचि है।
वो पोइट्री भी लिखते हैं और वो गाना भी गाते हैं।
जो श्रीमान श्रीमती के बीच में डिवोर्सेस क्यों संख्या बढ़ रहा है, इसका कारण क्या है?
डिवोर्सेस जी,
डिवोर्स की बात कर रहा हूँ।
आई थिंक इसके बारे में अगर डीपली uh, सोचें ना तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि क्योंकि औरतें अब ज़्यादा पढ़ लिख गई हैं, उनको सोसाइटी की समझ है, वो अपने फाइनेंसेस खुद संभाल सकती हैं। अब उनको, अब काफ़ी औरतों को बुरी शादी में रहने के लिए रहने का कोई रीज़न दिखता नहीं है। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर शादी अच्छी नहीं चल रही, अगर उनके हस्बैंड और उनके बीच मनमुटाव है या आ, कोई भी किसी भी टाइप की डोमेस्टिक वायलेंस या किसी भी टाइप की कोई परेशानी उनको शादी में है, तो अब उनको लगता है कि उनके पास ऑप्शन है बाहर निकलने का उस बुरी सिचुएशन से, क्योंकि वो पढ़ी लिखी हैं, क्योंकि वो सक्षम हैं। पहले उनके पास वो ऑप्शन नहीं होता था, वो पढ़ी लिखी नहीं होती थी, वो जॉब नहीं करती थी, वो आ, समाज के बारे में इतना जानती नहीं थी, जागरूक नहीं थी, इसीलिए वो बुरे से बुरे रिलेशनशिप को संभाल लेती थी क्योंकि उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं होता था। उनको लगता था कि अगर मैं ये शादी छोड़ के चली जाऊंगी तो मैं कहाँ जाऊंगी, मैं तो दर दर की ठोकरें खाऊंगी। पर अब जब उनको पता है कि मैं भी एक घर खरीद सकती हूँ, मैं भी गाड़ी खरीद सकती हूँ, मुझे भी अच्छी सैलरी मिलती है और मैं पढ़ी लिखी हूँ, सक्षम हूँ, तो वो ऐसे बुरे रिलेशनशिप्स, चाहे वो शादी का रिलेशनशिप हो, चाहे वो उनका बॉयफ्रेंड हो, चाहे वो उनकी सास हो या उनके अपने घर वाले हों, वो ऐसे रिलेशनशिप में नहीं रहेंगी, ना ही औरतें ना ही मर्द। तो मुझे लगता है डिवोर्स रेट्स इसीलिए आपको लग रहा है बड़े हैं क्योंकि औरतें अब सक्षम हो चुकी हैं और अपने बारे में सोचती हैं।
भारत में डिवोर्स के घटना तो बहुत है।
पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में।
जब महिला सक्षम हो।
तो हमें इसे नेगेटिव
डिवोर्स को संख्या बढ़ रहा है।
नहीं, सक्षम होने की वजह से उनको अपनी एग्जैक्टली बिल्कुल सही बात बोली,
ईर्ष्या होता है ना पुरुष को, जब आप सक्षम होगा तो ईर्ष्या करेंगे, डा करेंगे, मेरा श्रीमती बोलकर समर्थन नहीं करेंगे।
नाइस, <laughs> thank you, thank you, आपने इतनी अच्छी बात बोली।
वो कैसे आगे बढ़ गए, कैसे वो popular हो गए, कैसे
It is it is very it thank you very much, आपने ये बात बोली।
नाम कमाए।
बहुत कम आदमी इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं। ये ईर्ष्या का जो ये आपने शब्द यूज़ किया है, ये बहुत ही बड़ी बड़ा फैक्टर है डिवोर्सेस का। जब आप एक सक्सेसफुल औरत को देखते हैं, तो जब हम एक सक्सेसफुल मर्द को देखते हैं, एज इन अगर हमारा हस्बैंड सक्सेसफुल है तो हम बहुत खुश होते हैं, हम उसकी खुशी में खुश होते हैं। बट काफ़ी कम मर्द ऐसे हैं जो अपनी वाइफ की खुशी में खुश होंगे और उनसे ईर्ष्या ना करें। तो वहाँ पर हमें अपने आदमियों को भी एम्पावर करने की ज़रूरत है, उनको भी सक्षम बनाना पड़ेगा।
आप पति को बहुत प्रेम करेंगे, बहुत सपोर्ट करेंगे।
बिल्कुल जी।
भविष्य में डिवोर्स तो नहीं होगा,
<laughs> ऐसा सवाल नहीं, अरे I don't know why you ask that question, but मैं अपने हस्बैंड से ऑब्वियसली हम बहुत प्यार करते हैं एक दूसरे से और एक अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन करते हैं।
मुझे बता दीजिए आज।
सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे अपने रिलेशनशिप में लगती है वो है कि हमारी दोस्ती बहुत गहरी है। हम एक दूसरे को uh, सुनते हैं, uh, एक दूसरे की बात काटते हैं, आर्ग्यू भी करते हैं, but at the end of the day हम एक टीम हैं। वो मेरे लिए चीयर करते हैं, मैं उनके लिए चीयर करती हूँ, वो मेरे लिए खड़े रहते हैं, मैं उनके लिए खड़ी रहती हूँ। और मुझे लगता है कि शादी के इतने साल बाद, मेरी शादी को छः सात साल हो चुके हैं अब, तो इतने साल बाद अब आदत हो गई है उनके साथ रहने की, तो it's going to be very tough to leave that man. <laughs> बहुत मुश्किल होगी उनको छोड़ने में, इम्पॉसिबल।
नहीं छोड़िए, नहीं छोड़िए,
<laughs> जी, आप भी प्रॉमिस कीजिए आप अपनी वाइफ को नहीं छोड़ेंगे।
नहीं छोड़ेंगे, मैं भी नहीं छोड़ेंगे आपको।
यस <laughs> यस। <laughs> I hope आपके जैसे और आदमी हो इस सोसाइटी में जो ये आ, समझ सकें।
मैं नारी को प्रगति में सबको सफलता मिलेगा, देश को सफलता मिलेगा।
जी,
एक नारी सफल हो जाएगा तो देश को भी सफलता मिलेगा, उन्नति और प्रगति होगा, परिवार में भी खुश और शांति मिलेगा।
सफलता जी, यस। <laughs> शांति बहुत ज़रूरी है।
शांति चाहिए ना, शांति तो विश्व में अभी आवश्यकता है।
<laughs> हाँ, शांति होगी तो डिवोर्स रेट्स भी कम होंगे।
हम्म।
देखिए
गौतम बुद्ध का एक शांति का संदेश है, Nepal का गौतम बुद्ध, आपको मालूम है?
जी जी, लुम्बिनी जी, अभी लुम्बिनी नहीं जा पाई मैं।
लुम्बिनी को भ्रमण आपने नहीं किया, लुम्बिनी जाना चाहिए, Lumbini को विजिट करना चाहिए।
जी, I will try my best, I will try my best.
बहू और डॉटर का डिफरेंस क्या है?
बेटी में मुझे लगता नहीं है कि अभी इस सोसाइटी में आजकल के ज़माने में कोई डिफरेंस रहा है। आजकल ससुर भी अपनी बहुओं को इतना प्यार करते हैं और इतना आ, मैं कहती हूँ प्यार से बिगाड़ देते हैं जितना हमारे पापा भी नहीं बिगाड़ते होंगे। और आ, मैंने कितनी सारी अपनी ऐसी सहेलियां भी देखी हैं और मैं खुद भी एक्सपीरियंस कर चुकी हूँ कि ससुर आजकल आपको अपनी अपनी बेटी से ज़्यादा प्यार करते हैं और बहुत नखरे उठाते हैं। और ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि हमारा समाज भी तो बदल रहा है, हमारी सोच बदल रही है। और अब क्योंकि उनको भी ऐसा लगता है कि कल को अगर हमारी बेटी किसी के घर शादी करके जाएगी तो अगर उसके साथ वो बुरा ट्रीटमेंट करेंगे तो हमें कैसा लगेगा? तो उसी डर से, उसी डर से या उसी समझ से वो अपनी बहू के साथ भी अच्छे से ट्रीट करते हैं।
Sargam Koushal कैसे बुआरी है, कैसे?
<laughs> Sargam Koushal एक, आई थिंक मैं ट्रेडिशनल भी हूँ और थोड़ी मॉडर्न भी हूँ। जहाँ मुझे लगता है कि uh, कुछ बड़े कुछ गलत स्टेप ले रहे हैं तो मैं वहाँ उनको रोकना भी, रोकने की समझ भी रखती हूँ। और मुझे लगता है कि रिस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, अपने बड़ों को आदर करना बहुत ज़रूरी है, पर कहीं ना कहीं उनको उनकी गलतियाँ समझाना और उनको, उनको, उनको वो गलती समझना बहुत ज़रूरी है। तो एक दोस्त का रिलेशन होना बहुत ज़रूरी है अपने ससुराल वालों के साथ। और ससुराल वालों को भी ये समझना बहुत ज़रूरी है कि वो भी किसी की बेटी है जो आपके घर आई है, और उसको अपनी बेटी की तरह अगर आप ट्रीट करेंगे तो वो भी आपको माँ बाप की तरह ट्रीट करेंगे।
अब इस समाज में बलात्कार का घटना का कैसे इसको नियंत्रण करेंगे, कैसे रोकेंगे?
बलात्कार का घटना, जैसा मैंने आपको बत, जैसा मैंने आपको बताया, देखिए पहली बात तो ये हमें एक समझना पड़ेगी ये चीज़ कि हम एक आइडियल World में नहीं रहते हैं, एक आइडियल सोसाइटी नहीं है हमारी जहाँ पे आ, सब अच्छे हैं, सबकी सोच साफ है, सब हमें एक, सब एक औरत को अच्छी नज़र से देखते हैं। हम ऐसी सोसाइटी में नहीं रह रहे हैं। तो हमें ये समझना पड़ेगा, जैसा मैंने आपको बताया कि हमें कैसे सक्षम बनना है, हमें ही वो स्टेप उठाना पड़ेगा, सेल्फ डिफेंस सीखनी पड़ेगी, डिसिप्लिन होना पड़ेगा, फिजिकली स्ट्रांग होना पड़ेगा, और अपने बैग में हमेशा आ, कुछ ऐसा औजार रखिए या पेपर स्प्रे या इस तरह की चीज़ें। बी विजिलेंट, विजिलेंट होना बहुत ज़रूरी है। और रेप, ऑफ कोर्स अगर रेप की सज़ा जो है वो सख्त होती है तो आ, भी बहुत चांसेस हैं कि ये चीज़
रोकना चाहिए ना, कम करना चाहिए ना।
रोक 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 तो पता नहीं कब लगेगी। I really hope कि बहुत जल्दी ऐसा हो, क्योंकि हमारा लॉ आजकल मुझे लगता है कि हम बहुत ही लीनियंट होते जा रहे हैं। uh, हमें लगता है कि हर किसी के, of course everybody has human rights, हर किसी के राइट्स हैं, लेकिन क्या एक ऐसी औरत के राइट्स कम इम्पॉर्टेंट हैं एक बलात्कारी से? नहीं। तो वो वो डिफरेंस हमें समझना बहुत ज़रूरी है कि किसके राइट्स ज़्यादा ज़रूरी हैं, एक बलात्कार, एक बलात्कारी पुरुष के या एक ऐसी औरत के जिसका बलात्कार हुआ है। तो
भारतीय नारी का हर एक क्षेत्र में सफलता मिला है, मिस World में, Mrs World में, हीरोइनी में।
जी अभी अभी पैरालंपिक्स में अगर आप देखें तो जम्मू एंड कश्मीर की एक लड़की है, उनके हाथ नहीं है और उन्होंने आर्चरी में I think gold medal लाया है। तो I am very proud. Yes, so we are doing very well, बहुत अच्छा कर रहे हैं।
नेपाल भारत सम्बन्ध कैसे होना चाहिए?
नेपाल भारत संबंध जैसा मैंने कहा बिल्कुल बहनों की तरह वैसा ही होना चाहिए। दो बहनें जो आपस में थोड़ी खिटपिट भी करें, but at the end of the day एक दूसरे से बहुत प्यार करें, एक दूसरे के साथ अपना दुख दर्द बांटें, कल्चर बांटें, प्यार बांटें और बहुत सारा टूरिज्म नेपाल में लेके आए और नेपाल बहुत सारा टूरिज्म India में लेके आए।
भारत का 50 लाख टूरिस्ट Nepal आना चाहिए हर साल।
आई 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 मैं घर जाके जरूर सबको ये बोलूंगी।
संभव होगा कि नहीं होगा? आप चलाइए, भारत जाना चाहिए।
जी, मैं भारत
जैसे नेपाली को और भारतीय को भी Nepal आना चाहिए। एक अभियान चलाइए, भारतीय जनता को बोलिए,
मैं अभी आपके शो के थ्रू, जी, आपके
Nepal को भ्रमण करिए Nepal को भ्रमण करिए, बहुत सफलता मिलेगा।
जी,
आपके सुंदरता के तारीफ बहुत करना चाहता हूँ।
जी, थैंक यू, थैंक यू. आपने आ, अपने शो पे बुलाया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके बारे में बहुत सुना है मैंने एक्चुअली। सो um, मैं अभी जब इस शो के लिए आ रही थी तो मैंने पूछा, क्योंकि मैं Nepal के बारे में इतना नहीं जानती हूँ, बट आपके बारे में मैंने बहुत अच्छी अच्छी बातें सुनी है। सबसे पहले आपको Nepal के रजत शर्मा जी कहा जाता है, तो रजत शर्मा जी बहुत फेमस है हमारे India में एंड बहुत अच्छे इंटरव्यूज़ लेते हैं, बहुत ही सीधे क्वेश्चंस पूछते हैं एंड आपके बारे में भी वैसा ही सुना है, तो बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। जैसी क्वालिटीज़ आपने बताई वो uh, एक हर सक्सेसफुल इंसान में वो क्वालिटीज़ होती ही होती हैं। ये एक ऐसा मिक्सचर है जिससे एक सक्सेसफुल सक्सेसफुल आदमी बनता है। तो डिसिप्लिन, अनुशासन जैसा आपने कहा, और ज़मीन से जुड़े रहना भी बहुत ज़रूरी है। आप पॉपुलर हो जाएं और अपने आप को भूल जाएं और अपने आप को कुछ बहुत ही आ, अलग समझने लगें, अलग आप हैं पर आ, लोगों से जुड़े रहना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप कल मैंने सुना आप एक अर्थक्वेक प्रोन एरिया में जहाँ पे अर्थक्वेक आया था वहाँ आप रिपोर्टिंग करके आए हैं। So you meet those people, आप उन लोगों से मिलते हैं, उनकी लेवल पे जाके उनसे बात करते हैं, वो एक क्वालिटी दिखाता है एक अच्छे पत्रकार की, वो आप में है। सो, जैसे रजत शर्मा जी India के लिए एक बहुत ही अमेजिंग पत्रकार हैं, एक बहुत ही माने हुए, वैसे ही Nepal के लिए Rishi Dhamala जी हैं। तो Nepal के Rishi Dhamala और India के रजत शर्मा।
आपका सुंदरता और Nepal का सुंदरता सब बराबर ही है ना, हाराहारी है।
या जी, thank you, thank you,
thank you so much. आप जो कार्यक्रम है आपको मैं बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ।
Thank you, thank you मेरे को यहाँ बुलाने के लिए, and thank you Nepal for having me here in this country.
नमस्ते।
Ultima Lifestyle presents
Janata Janna Chahanchhan title sponsor
Ultima Lifestyle.
Sponsored by
गर्वैदेखि बलियो भूगर्भ सिमेन्ट।
स्तरीय प्लम्बिङको भरपर्दो नाम marble.
Tika resort suites and spa Pokhara.
Nepal टेलिकमको फोर जी नै पर्फेक्ट छ।
Nepal टेलिकम, राष्ट्रको सञ्चार।